हेलो वाइस आज की जूड़े के अंदर हम बात करने वाले हैं आईक्यू की तरप से जल्द लौंच होने वाली आईक्यू नियो 7 की सकसे सथ स्रीज यानिके आईक्यू नियो 8 स्रीज की ये स्रीज चाइन मार्केट के अंदर 23 माई को ओफिसल लौंच होने जा रही है इस स्रीच के अंदर आपको दो स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, काफी तकड़े स्पेसिफिकेशन देखने को मिलने वाले हैं इन दोनों स्मार्टफोन के अंदर आईक्यू नियो एट स्रीच के साथ आईक्यू अपना पहला 5G टैब भी लॉंच करने जा रहा है, आईक्यू पैड जो की जल्द ही आपको इंडिया में भी देखने को मिलेगा, तो दोस्तों आज के जुड़े हम बात करेंगे, हम ओनली आईक्यू नियो एट प्रो 5G स्मार् के साथ आने वाला है, इस बार आईक्यू नियो एट प्रो, यहाँ पर आपको लैदर बैक के साथ फ्रॉंट में लिगा, आपको कोर्णिक गोरिले गलास 5G प्रोडक्सन, और यहाँ पर मिडिल का फ्रेम मिलने वाला है, आपको अलुमिनियू का, यानि के बिल्ट प्रेम मिलने वाली है, बिल्ट क्वालिट से आपको सिखायत नहींगे, डिजाइनर वीडियो में देख लिए, डिजाइन भी काफी बढ़या मिलने वाला है, यहाँ पर आपको बél्ट क्वालटी और दिजाइन से कहीं तक भी कोई सिखायत नहीं आने वाली, तो दोस्तों बत कर दे फोन के डिस्प्ले की तो लिक्स के अंदुसार यहां पर मिलेगे आपको 6.78 इंचिस के बड़ी डिस्प्ले वो भी 1.5 के रिजुलुशन के साथ और यहां पर मिलने वाली है प्रो मोडल के अंदर आपको कर्ड आमोड डिस्प्ले वो भी 120 गिट के स्मूथ हाई रिफ्रेस्ट के साथ यानिके डिस्प्ले क्वाल्टी काफी टोप नोच मिलने वाली है ओनलाइन कंटेट वाच करने गेम करने एंड वीडियो एटिंग के बावने में यहां पर आपको सिकायत नहीं आएगी और इस फोन के अंदर आपको बैजल भहुत ही कम दे होगी तो यहां पर मिलेगी आपको 1000 गीगाट की टच स्यम्पिलिंग रेस हो जो की गेमिंग के लिए काफी बढ़िया होनी वाली है यहां पर आपको गेमिंग में बिल्कुल भी सिकायत नहीं आगी अगर बात करें ओवरूल डिस्प्ले की तो डिस्प्ले क्वाल्टी काफ एक बढ़िया मिलने माला है आपको सिकायत नहीं आगी तो दोस्तों बात करते हैं फोन के मैंट पार्ट यानिकि इसकी परफॉमस की बट उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पहली बार आया है तो च परफॉमस काफी तकड़ी मिलेगी क्योंकि यहां पर आपको मेर्टेक एक पावरफुल 5G चिपसेट देखने को मिलेगी जो कि न्यूव 5G चिपसेट है मेर्टेक 169200 प्लस वाली एक परफॉमस मिलने वाली है जो कि 4 नैनुमेंटर फैबर किसम बने वी है और पावरफुल गेमिंग चिपसेट है यहां पर आपको परफॉमस में सिकायत नहीं मिलेगी अगर बात करें CP परफॉमस की तो CP परफॉमस में मिलेगी आपको 3.35 गिगाट की मैक्सिमम पी किलोग स्पीड यानि कि CP परफॉमस भी काफी तकड़ी मिलने वाली है गेमिंग आप अच्छी ख गयत नहीं मिलने वाली अगर बात करें फोन में कैमरा स्टप की तो यहां पर आपको ट्रिपल डियर कैमरे का स्टप देखने को मिलेगा 50 मेंगा पिक्सल का मैन सेंसर का विद ओए इसकी सपोर्ट देखने को मिलने वाली है यानिके अल्टरा के लिए पिक्चर वीडियो रि रिकोडिंग कर पाएंगे एक बात अच्छोने वाली है अल्टरा के लिए पिक्चर वीडियो रिकोडिंग का उपसन दिया जाएगा वो भी 4K में अगर बात करें सेलफी कैमरे की तो पंच होल के साथ यहां पर मिलेगा आपको 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा यहां पर भी यहां पर भी आपको सिकायट नहीं आने वाली और यह स्मार्टफोन आपको दो पर एंट विक नहीं को मिलेगा तो दोस्तों बत करते हैं फोन के लॉंचिंग डेट की तो चाइना में 23 माई को ओफिसल लॉंच के जाएगा और उसके एक महीने बाद यानिके जून के एंड यह जुलाइ के फस्ट वीक में ओफिसल लॉंच किया जाएगा इंडियन मार्केट के अंदर अब बात करते हैं फोन के प्राइजिंग की फोन के एक्सपेक्टेड प्राइस के बात करते हैं थार्टी फाफ़जंड अब हो ही देखने को मिलेगा यह स्मार्टफोन आपको इ